लली पूर नाम के एक गाव में हीरा लाल नाम का एक बैल अपने पतने लली गाई बेटा बेशन बैल और बेटी बर्फी गाई के साथ रहता है हीरा लाल की मा मरने से पहले उसे ये बात बहुत अच्चे से सो बार समझा कर मरे थी की बेटी या किसी काम की नहीं होती है शादी करके अपने घर चले जाती है एक बेटा ही होता है जो वक्त पर माबाप के साथ रहता है इस बात पर हीरा लाल को तब यकीन होता है जब उसकी बेहन किसी दूसरी बहुत बड़े समस्या की वज़ा से अपनी मा के अंतिम समस्कार पर भी नहीं आपाती है इसलिए मेरे बेटी की हर कोईश पूरी करना मेरी जिन्मेदारी है और जब वक्त आएगा मुझे संबालना उसकी जिन्मेदारी है सिर्फ सो रुपे ही तो मांगे है क्यों ऐसा कर रहे हो वो भी तो तुमारी बेटी है वो बिना वज़ा कर्च करने के लिए तोड़ी मांग रही है कौन कह रहा है उसे पढ़ने के लिए करके काम आम सिखाओ कुछी सालों में शादी करके बेज देंगे अभी बढ़ाई का कर्चा तब शादी का कर्चा ये तो हमें लूटने के लिए ही चिन्म लेती है बर्फी बिना कुछ कहे उदास होकर अपने खमरे में चली जाती है लल्ली भी इस उल्टे बैल से क्या बाहिस करना केकर वहां से चली जाती है लल्ली उसे घर चलाने के लिए मिले हुए पैसों में से तोड़े तोड़े से पैसे बचा कर बर्फी को पढ़ाती रहती है बर्फी के पास पढ़ने का कोई भी साधन सही नहीं है फिर भी वो हमेशा क्लास में फर्स्ट आती है और बेसन के पास सब कुछ होने के बवजुद भी हमेशा आकरी आने का रिकॉर्ड बना कर रखता है अपना कभी तो अच्छे नमबर लेकर आया कर नालायक पांच क्लास में आ गया है और तुझे अभी तक A, B, C, D, B नहीं आते है ये सब तेरे पिता के नकरों की वज़ा से हो रहा है तो फिर उनी से कहो नमा मेरा दिमा क्यों का रही हो आपको और कोई काम नहीं है क्या करने को ये क्या तरीका है बड़ों से बात करने का कही से सीख करा रहा है ऐसी बाते लली क्यूं उसे परेशन कर रही हो टीक से बात करना बूल गई हो क्या तुम ऐसे हीरा लाल हमीशे लली को ही चुप करवाने की वज़ा से लली को बेलकुल भी अच्चा नहीं लगता है और वो अपनी बेटी को लेकर अलक रहने क्या फैसला करती है इस बात पर भी हीरा लाल उन्हें कुछ कह कर मनाने की बज़ाई ऐसे हसकर जाने को कहता है मैंने कब से ये खी बात कहता आया हूँ ये बेटिया सिर्फ करचा करवाती है बाकि किसी की काम की नहीं है तुम मेरा कर्चा कम कर रही हो तो मैं तुम्हें क्यों रोकूंगा मेरा बेटा पड़े या ना पड़े बड़ा होकर मेरा व्यापार संबाल लेगा बस टेक है केकर लल्ली अपनी बेटी बर्फी को लेकर वहां से चली जाती है और बिना हिरालाल की मदद के खुद ही काम करके अपनी बेटी को अच्चे से पड़ाती है बर्फी भी सब कुछ मिलने पर खुश होकर बहुत अच्चे से पड़ाई करती है मा मैं हमेशा की तरह इस भार भी फर्स्ट आई हूँ हाँ पापा फूचने की जरूरत नहीं है मैं फैल ही हुआ हूँ मुझे पड़ाई में इंट्रेस्ट नहीं है मुझे साइकल का टायर उचालना है बड़ी बड़ी बाइक्स चलानी है ऐसी समय गुजारता जाता है बेसन बहुत बड़ी पड़ाईया पड़कर भी आज एक अनपड़ी है वो अपने महंगी महंगी बाइक्स के चकर में अपने पिता की सारी जिंदगी के कमाई और व्यापार बेच देता है अब ये सिर्फ गर ही बचा है बेटा लगता है मैंने तुम्हारा मा की बाद नहीं सुनकर बहुत बड़ी गलती की है अभी भी वक्त है रास्ते पर आ जाओ गर नहीं है पिता जी गर ता मैं बेच दिया इस गर को भी पिंकी से शादी करने के लिए पैसे उसी के पास है मैं भी वहाँ पर जा रहा हूँ और आपको भी कोई आकर दक्के मारने से पहले गर चोड़ दो ऐसे केकर वहाँ से चला जाता है बेसन बेल वो बात सुनने के बाद घर की दिवारे पकड़ कर रोने लगता है हीरा लाल तब ही वहाँ पर बर्फी और लल्ली आते है मैंने तुम्हें समझाने की लाख कोशिश की थी लेकिन आपने मेरी एक नहीं सुनी मेरी बेटी आज एक बहुत बड़ी अफसर बन गई है ये बात सुनकर अपने बेटी को नाला हिकमत समझना तुमीने उसे ऐसे बनाया है वरना वो भी आज कोई अच्छा काम कर रहा होता तुम सही कह रही हो लल्ली सारी गलती मेरी ही है मैं ही अंदा हो गया था मुझे माफ कर दो तुम दोनो लली और बर्फी केते हैं कि वो घर उन्होंने ही खरीदा है तो कहीं पर भी जाने की जरूरत नहीं है तब से वो सब मिलकर एक परवार की तरह अच्चे से रह सकते हैं चिमपूर नाम के एक गाव में चीनी नाम की एक घरबवती गाई अपने पती पुटिन बैल के साथ रहती हैं पुटिन एक बहोती गरीब बैल है गुजारा करने के लिए उसे हर रोस मजदूर करना ज़रूरी है इसलिए पुटिन हर रोस काम के लिए गाव में भटकता रहता है चीनी, मैं काम डूणने के लिए जा रहा हूं जो भी बचा है तुम काकर अच्छे से आराम कर लो मैं आज बिना काम किये लोटकर नहीं आऊंगा मुझे कौन सा मेहनत करना है जी घर में रहकर देन बर काली ही तो पड़ी हुई रहती हूँ आप कालो पता नहीं आज कैसा काम मिलेगा मुझे तो सोच कर ही डर लगता है मुझे इन सब का आदत है चीनी और तुमें भी होगी लेकिन फिलहाल तुमें अपना और बच्चे दोनों का ख्याल रखना है इसलिए खुश रहो मैं शाम को लोटकर आऊंगा ऐसे कहते हुए पुटिन काम के लिए गाव में निकल जाता है कुछ जमिनदारों से मिलता है और कुछ दुकानदारों से भी मिलता है लेकिन कहीं पर भी बात नहीं बनती है उसकी तब और किसके पास जाओं केकर परेशन हो रहे पुटिन को एक आवाज सुनाई देती है अरे पुटिन तुम यहाँ पर मैं तुमें ही डून रहा था ये काम है करोगे न आपका बहुत बहुत शुक्रिया है बाई साब मैं कितनी भी मेहनत करने को तयार हूँ बस काम कतम होते ही पैसे दे दो सो चावल का बोरिया है और पांच भी माले पर रखना है काम जितनी जल्दी कतम करोगे उतनी जल्दी पैसे लेकर जापाओगे टीक है केकर पुटिन बेल जल्दी से अपना काम शुरू कर देता है और चाहे कितनी भी धकन हो या कितनी भी मुश्किल हो शाम होने से ठीक दोड़ी देर पहले अपना काप पूरा कर लेता है तुम्हारी हिम्मत के जवाब नहीं पुतिन ये लो मेरी तरफ से एक सो रुपे इनाम बया जी मेरा एक सवाल है गलत मत समझना लेकिन इतनी सारी चावल के बोरिया इतनी उन्ची बिल्डिंग पर रखवाने की वज़ा क्या है? तुम्हें नहीं पता है क्या पुदिन आज रात के बाद से काव में तेज बारिश होने वाली है इसलिए मैंने सारे चावल उपर रखवा दिये है आप कवर से दखकर गाउ से बाहर चला जाओंगा ऐसी कैकर वो बैल वहाँ से चला जाता है पैसे लेकर चिंतित पुटिन भी अपने घर लोट जाता है और पत्नी चीनी से सारी बात बताता है चीनी उस बात को सिर्फ एक अफवा केकर भूल जाने को कहती है पुटिन बेल अपनी चिंता दिखा कर चीनी को भी परेशन नहीं करना चाता था इसलिए उसकी बात में हां मिलने की कोशिश करता है आज तोड़ा अच्चा सा खाना बना कर खाते हैं गर जल्दी लोटकर आने की कुशी में ऐसे कहते हुए चीनी सच में उस बात को भूल कर खाना बनाने लगती है तब ही उसके बच्चे के जन्म लेना का वक्त शुरू हो जाता है गबराया हुआ पुटिन पास यह में दो घर बात रहने वाले उसके भाईया और भाबी से मदद मांगने के लिए चाता है ऐसे कहकर बाहर निकले पुटिन को घर के बाहर तेज बारिश का सामना करना पड़ता है और दो घर पार होकर भाईया के घर पहुँचने तक पानी घुटनों तक पहुँच जाता है पुटिन तो यहाँ पर क्या कर रहा है चीने कहा पर है वो ठीक तो है ना नहीं बैया वो ठीक नहीं है उसे बच्चे होने वाला है और मदद के लिए कोई भी नहीं है इसलिए मैं आपके पास मदद के लिए आया हूँ पेके कहकर पुटिन का भाय और भाबी अपने घर की सामान को ऐसे ही चोड़कर पुटिन की मदद करने के लिए चाते हैं इस घर से उस घर पहुँचने तक पानी का बहब और तार बढ़ जाता है भाबी और चीनी को अपनी रेड़ी पर बैटा कर वहाँ पर ले जाता हूँ यहाँ पर रहे तो डूप कर मर जाएंगे टीके केकर पुटिन बेल और उसके भाय बढ़ी मुश्किल से चीनी को रेड़ी पर बिटा कर खुब आदे दूबे हुए रेड़ी को पंक में खांदों पर उठा कर उस बिल्डिंग पर ले कर जाते है वहाँ पर पुटिन के बच्चे का जन्म होता है और सब एक चैन की सास लेकर तूफान के खतम होने के इंतजर करते है